Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं dietitianneenaseth. तो आज मैं दूंगी आप लोगों को कुछ ऐसी लस्सी की रेसिपी। समर्स चल रहे हैं और कर्ड बहुत ही ज़रूरी होता है हमारी गट हेल्थ के लिए, और कर्ड को अगर लस्सी की फॉर्म में यूज़ किया जाए तो आप बहुत सारे बेनिफिट्स उठा सकते हैं। और इवन जिन लोगों को लैक्टोज इंटॉलरेंस रहती है उनको भी ये डाइजेस्ट हो जाता है। कर्ड बहुत ही अच्छा होता है डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए, गट हेल्थ के लिए, और साथ में ही जिन लोगों को बार-बार भूख लगती है वो बीच में कर्ड का यूज़ कर सकते हैं लस्सी की फॉर्म में। तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहता है उनके Weightloss में। तो आज मैं दूंगी आपको कुछ ऐसी Weightloss Lassi जो आपका Weightloss भी करेंगी, आपके मूड को बूस्ट भी करेंगी और जिसे आप खाने के साथ भी ले सकते हैं और खाने के पहले या बाद में भी ले सकते हैं और इसे मिड मील की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। ये लस्सी अपने आप में एक कंप्लीट मील के जैसे है, तो आप इसे मील की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। ये सभी लस्सी की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस है, रिच इन प्रोटीन भी है और बहुत ही अच्छा आपको फाइबर कंटेंट देंगी। जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन रहता है उनके लिए भी ये लस्सी की रेसिपी बहुत अच्छी है। तो इसी बात पे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आए तो उसको सबके साथ लाइक और शेयर किया कीजिए, क्योंकि अच्छी इन्फॉर्मेशन हमें सबके साथ शेयर करनी चाहिए। तो मैं लेकर चलती हूँ आपको किचन में और बनाकर दिखाती हूँ आपको ये लस्सी की रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस और टेस्टी बनने वाली है। तो आइए मेरे साथ मेरे किचन में।
तो मैं बना रही हूँ यहाँ पे मखाना और पनीर की लस्सी। जी हाँ, मखाना और पनीर से बनाएंगे लस्सी। मखाने जो होते हैं कैल्शियम और आपके प्रोटीन और मैग्नीशियम में रिच होते हैं, बोन हेल्थ के लिए अच्छे हैं, तो उनको हमने यहाँ पे ग्राइंड कर लिया है। ये 10 से 12 मखाने थे। अब ये लो फैट पनीर है, घर का बना हुआ, इसको मैं डाल दूंगी इसमें करीब 50 ग्राम। तो ये मैंने 2 चम्मच पनीर इसमें डाल दिया है, ये 50 ग्राम के जितना है। अब इसमें डाल दिए हैं मैंने थोड़ी मिंट लीव्स और साथ में ही डाल रही हूँ लो फैट कर्ड जो मैंने घर पे ही जमाया है, और साथ में ही 1 कप पानी डाल दिया है। और इसके बाद इसमें थोड़ा सा सॉल्ट डाल देंगे और साथ में ही डाल देंगे थोड़ा भुना जीरा। और ये लस्सी जो है बहुत ही न्यूट्रिशियस है, रिच इन प्रोटीन है और बहुत ही टेस्टी है। और इसको पीने के बाद आपको बहुत देर तक भूख भी नहीं लगने वाली है। आप इसे मिड मील में भी ले सकते हैं, आप आइस डालकर भी ले सकते हैं, विदाउट आइस भी ले सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस है और बेस्ट फॉर Weightloss है। तो अब हम बना रहे हैं अमरंथ सीड्स की लस्सी। और ये अमरंथ सीड पफ बहुत इजीली ऑनलाइन मिल जाते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस होते हैं, रिच इन प्रोटीन होते हैं, ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं और ग्लूटेन फ्री होते हैं। इनको हमने ग्राइंड कर लेना है। अभी नवरात्रि चल रहे हैं तो अभी भी ये सीड्स मेरे पास हैं और ये आप आसानी से ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। और इसको हमने ग्राइंड करके और इसमें डाल दे रहे हैं हम एक मीडियम साइज़ का बनाना। अगर बहुत बड़ा बनाना है तो आप हाफ बनाना लें। और साथ में ही इसमें डाल दे रही हूँ मैं गुलकंद, और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है लस्सी में।
और उसके साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी पिंच ऑफ सॉल्ट। ये बहुत ही अच्छा बैलेंस देता है इसके टेस्ट को। और साथ में ही हाफ कप कर्ड और हाफ कप वाटर डाल दिया है और इसको जो है हमने ग्राइंड करना है इस तरीके से। और ये लस्सी जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, रिच इन पोटेशियम है और ये जो है सभी तरीके के लोग ले सकते हैं। और ये लस्सी जिनका बीपी हाई रहता है उनके लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है, तो वो भी इसे ले सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा ऊपर से मैंने सैफरॉन भी डाल दिया है जो ऑप्शनल है। तो अब बनाएंगे हम Mango lassi, और जिसके लिए यहाँ पे मैंने पाँच से छः बादाम लिए हैं और साथ में डेट्स लिए हैं। साथ में ये हाफ मैंगो लिया है और मैंगो आजकल बहुत ही अच्छे आ रहे हैं। और उसके साथ ही इसमें हाफ कप डाल दूंगी मैं लो फैट कर्ड और हाफ कप मैंने इसमें वाटर डाल दिया है। और इसके साथ ही मैं इस पर सैफरॉन वाटर डाल दे रही हूँ और इसको अब हम कर देंगे ग्राइंड। और ये बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस है, आपकी स्किन को ग्लो करने के लिए बहुत ही बेस्ट है। और अगर आपने इसको मॉर्निंग में पिया तो ब्रेकफास्ट के लिए भी बेस्ट है और मिड मील में तो आपको बहुत ही अच्छी लगने वाली है। और ये आपकी छोटी छोटी भूख को शांत करने के लिए भी बहुत ही बेस्ट है। ये बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस है और आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लो करेगी। और ये है मेरी फेवरेट लस्सी और ये चटपटी और चटाकेदार लस्सी है। और इसमें डाल दिया है मैंने जिंजर और साथ में ही डाल दिया है कोरिएंडर और साथ में ही डाल दी है मिंट लीव्स। ये लस्सी आपकी गट हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है। इसमें एक मैंने ग्रीन चिली भी डाली है। हाफ कप डाल देंगे इसमें हम लो फैट योगर्ट और जो घर का बना हुआ दही है और साथ में ही हाफ कप वाटर डाल देंगे। उसके साथ में ही इसमें जाएगा भुना जीरा पाउडर और साथ में ही सॉल्ट और इसमें थोड़ा सा पेपर पाउडर भी डाल देंगे। ये लस्सी इतनी ज़्यादा चटपटी बनती है कि अगर आपको कुछ चटपटा खाने की क्रेविंग हो रही है ना Weightloss में, तो इस लस्सी को पी लीजिएगा, सारी क्रेविंग शांत हो जाएगी और आपका Weightloss भी स्पीड अप रहेगा। तो इस लस्सी को आप ज़रूर बनाना और मुझे बताना कि इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। तो ये चारों ही फ्लेवर लस्सी के बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और न्यूट्रिशियस है और Weightloss को स्पीड अप करने के लिए बेस्ट है।
तो ये सभी लस्सी की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। इसे आप as a mid meal use कर सकते हैं, आप लंच के साथ में इसको यूज़ कर सकते हैं, लंच के बाद में इसको यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, आपकी गट हेल्थ के लिए अच्छी है, आपके कोलेस्ट्रॉल जिनका बढ़ा रहता है उनके लिए अच्छी है, जिनको बहुत ज़्यादा इंडाइजेशन प्रॉब्लम होती है उनके लिए अच्छी है और इवन ये लूज मोशंस के लिए भी अच्छी हैं। तो इन सभी लस्सी की रेसिपीज़ का आप यूज़ कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको इससे क्या बेनिफिट्स हुए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आ जाएं। मुझसे कस्टमाइज्ड डाइट प्लान लेने के लिए चैनल के डिस्क्रिप्शन और अबाउट सेक्शन में पूरी डिटेल है, तो वहां से जाके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मुझे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन में है। चलती हूँ, आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ जल्दी ही एक नई रेसिपी के साथ, तो कनेक्टेड रहिएगा।